गुड मॉर्निंग एवरीवन। अपना जो ज्योग्राफी का चैप्टर चल रहा था अपन ने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था। इसके लिए परिवर्तनकारी बाह्य शक्तियाँ अपक्षय अपन ने यहाँ नेक्स्ट सेशन में कंप्लीट कर लिया था। आज अपन इसको आगे बढ़ाते हैं। अपक्षय के हमने प्रकारों के बारे में बात कर ली थी। अपक्षय के तीन प्रकार होते हैं, भौतिक, रासायनिक और जैविक। आज हमें पढ़ना है बहते हुए जल अथवा नदी के कार्य। देखिए, नदी तो आप सब लोगों ने देखी होंगी। वर्षा जल का कुछ भाग बाष्प बनकर वायुमंडल में उड़ जाता है, कुछ भाग भूमि के अंदर रिस जाता है तथा अधिकांश भाग धरातल पर बहता हुआ नदी नालों में पहुंच जाता है। बहता हुआ यही जल नदी के रूप में तल संतुलन का महत्वपूर्ण कार्य करता है। देखिए क्या है, जो कुछ पानी होता है बारिश का, वो वर्षा का जल, ठीक है, प्योर वाटर होता है लगभग, ठीक है। उसमें क्या है, कुछ तो बाष्प के कारण कहाँ चला जाता है, वायुमंडल में उड़ जाता है हवा के कारण, और कुछ क्या होता है, रिस कर धरातल में पहुंच जाता है। और जो धरातल में पहुंच जाएगा पानी, तो वो अपन धीरे धीरे पानी धरातल में पहुंचने के बाद कुछ प्रकार के स्थल आकृतियां या जो नदियां हैं, कुछ झील टाइप की बन जाती है, जो स्थल आकृतियां बनती हैं, उन्हें हमें इस वाले चैप्टर्स में अब देखना है। नदियों के उद्गम से लेकर, देखिए नदियाँ अपने उद्गम के लेकर मुहाने तक, मुहाने का मतलब है जहाँ तक वो प्रवाहित होती हैं, तक विभिन्न स्तरों पर अपने कार्यों से विभिन्न प्रकार की स्थल आकृतियों का निर्माण करते हैं। स्थल आकृतियों का मतलब है कि कोई नदी, जो नदी बह के जा रही है जल का कोई, तो या तो अभी देखते हैं अपन इसमें आगे चीज़ें पढ़ेंगे, भी आकार की घाटी, ये तमाम चीज़ें क्या बनाती हैं, स्थल आकृतियाँ बनाती हैं। अब वो नदियों का प्रवाहित जल तीन तरह से धरातल को प्रभावित करता है। ये आपको याद रखना कितने तरह से प्रभावित करता है, तीन से। एक है अपरदन, परिवहन और दूसरा है निक्षेपण। अब देखिए अपरदन क्या होता है। बहती हुई नदी का जल अपनी शक्ति के द्वारा अपने मार्ग में आने वाले विखंडित चट्टानी पदार्थों को नीचे की ओर ले जाता है। देखिए जो नदी का बहाव बह के आया और अपने जल की शक्ति के कारण, जल के दबाव के कारण जो छोटी छोटी चट्टान या बड़ी चट्टान थी उन्हें तोड़कर कहाँ ले गया, उनके साथ नीचे बहा ले गया, उनके साथ ले गया। नदी मार्ग में ये पदार्थ अपक्षय और अपरदन की क्रियाओं द्वारा, अपन ने अपक्षय और अपरदन उस दिन देख लिए थे। अपक्षय और अपरदन की क्रिया के कारण इन पदार्थों को नदी का बहार कहा जाता है। देखिए यदि मान लीजिए अब कैसे है, यदि ये कोई नदी जा रही है, इसके पास बीच में कोई मिट्टी या फिर चट्टान है, इसके पानी के बहाव के कारण इसको बहा ले गई है, ठीक है। अब बहा ले जाएगी तो इसमें जो इसमें जो कंकड़ पत्थर छोटे छोटे टुकड़ों में इसने तोड़ा है तो इससे क्या हो जाएगा, धीरे धीरे नदी का बहाव या नीचे से जो गहराई है वो धीरे धीरे भरने लगेगी। उसी लिखा है नदी का भार कहा जाता है। यही भार घर्षण के औजारों के रूप में कार्य करता है। ये पदार्थ नदी के तल तथा किनारों को घिसकर काटने का कार्य करता है। देखिए ये पदार्थ जो होते हैं इसमें जो घुले हैं या फिर वो काट गई है, नदी के तल का निर्माण यानी नदी के किनारा बनाएगा या फिर घिसकर काटने में उन्हें मार्ग को बनाने में काम करता है। इससे नदी की तली गहरी और पाट चौड़ा होता जाता है। देखिए अब ऐसे कि नदी यहाँ से कोई जा रही है, यहाँ बीच में कुछ इस टाइप से कुछ ऊंचाई है, उधर नहीं जा पाती। अब इसने क्या कर दिया है, चौड़ इसको काट लिया है पानी के बहाव से। अब इसका जो चौड़ी हो गया, नदी कितनी कहाँ तक चौड़ी हो गई, इस तक चौड़ी हो गई। इस प्रक्रिया हो को ही अपरदन कहते हैं, ठीक है। अपरदन का मतलब यहाँ क्या निकला अपने पास कि मिट्टी जो भी जल था या जल के बहाव से, नदी के बहाव से जो कटाव किसी आस पड़ोस के जो मार्ग बनाया था, कटाव, कटाव के कारण जो नदी चौड़ी हुई या समतल जमा हुआ भराव, भराव को हम अपरदन कह सकते हैं, ठीक है। अपरदन का, अपरदन कार्य नदी में जल की मात्रा, नदी का वेग, नदी का ढाल और चट्टानों की बनावट के ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। ये क्या करता है, अपरदन का जो कार्य होगा वो नदी की किसकी जल की मात्रा, जल कैसा है उसमें, ठीक है, नदी का वेग किस स्पीड से बह रही है, नदी की ढाल ऊंचाई से आ रही है या फिर साइड से, जैसी नदी की ढाल होगी उसके ऊपर निर्भर और चट्टानों की बनावट के ऊपर निर्भर करता है। अब देखिए इनके प्रकार हैं। पहला है, पहला है अपकर्षण, दूसरा है घुलन, तीसरा है भौतिक दाब शक्ति द्वारा और तीसरा है सन्निहित घर्षण, ठीक है। अब पहले अपकर्षण देखिए, बहाव के साथ चट्टानी टुकड़े तली और किनारों को खुरचते और घसीटते चलते हैं, इस प्रक्रिया को अपकर्षण कहते हैं। देखा होगा आपने कभी जब नदी या कोई पानी बहाव से जाता है उसके आस पड़ोस में क्या होती है, मिट्टी कट जाती है या फिर वो गड्ढा टाइप का बन जाता है। देखिए अपन और आसानी से देख सकते हैं, यदि ये नदी है और इसके आस पड़ोस में यहाँ कोई मिट्टी वगैरह लगी हुई है, जो नदी का जो बहाव होगा, पानी के बहाव के कारण इस मिट्टी को क्या करेगी, आसानी से यहाँ काट देगी और गहरा कर देगी इस मिट्टी के लिए। यहाँ तक पानी जाने लगेगा, यहाँ तक आ गया आप। इस प्रक्रिया को ही हम क्या बोलेंगे, अपकर्षण, अपघर्षण कहते हैं। अब है घुलन। नदी जल के संपर्क में आने वाली घुलनशील चट्टानें पर रासायनिक प्रक्रिया द्वारा घुले पदार्थ जल के साथ बह जाते हैं। जो भी अपन ने उस दिन बात की थी, नदी जो भी चट्टानों को तोड़ा है पानी ने, क्या होती है उसे रासायनिक परिवर्तन या उसमें सब पानी में घुल जाते हैं और रासायनिक परिवर्तन के साथ बह जाते हैं। अब है भौतिक दाब। भौतिक दाब क्या है, नदी जल बहता हुआ अपनी शक्ति से चट्टानों को संधियों जोड़ों से ढीला कर उनके टुकड़ों को लुढ़काता हुआ ले जाता है। यह कार्य में नदी का जल किनारों पर टकराता हुआ वहां जमी चट्टानों को ढीला कर अपने साथ बहा ले जाता है। देखिए थोड़ा समझ में आते हैं इसके लिए। भौतिक दाब क्या है, यदि कोई चट्टान बड़ी नदी बह के जा रही थी, उसके बीच में कोई बड़ा सा पत्थर उसने काट लिया, अब इसको ये पानी के साथ ही बहता हुआ जाएगा। अब बहता हुआ जाएगा तो इसके आस पड़ोस में यहाँ टकराएगा, जी नदी के आस पड़ोस या पानी के बहाव के जो किनारे हैं उससे उसकी मिट्टी का कभी क्या करेगा, ये कटाव करता है। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। नदी अपरदन से निर्मित स्थलाकृतियाँ जी काम की हैं। नदी अपरदन नदी के बहाव के कारण कुछ स्थल आकृतियाँ ज़मीन पर हमें देखने को मिलती हैं। उन्हें नदी अपरदन के द्वारा कौन-कौन सी स्थल आकृतियाँ देखने को मिलती हैं। देखिए नदी के ऊपरी भाग में अपरदन का कार्य अधिक होता है। ठीक है, अभी अपन पढ़ते इससे, इससे क्या होगा कुछ, अब देखिए यहाँ से जो, जो नाम है पहले आप जी रखिए, गार्ज कैरियन, भी आकार की घाटी, जलगर्तिका, और इसमें एक हाँ भी आकार की घाटी आप याद रखेंगे, भी आकार की घाटी का निर्माण कैसे होता है। देखिए अब है महाखड्डे अपने ऊपरी भाग में उद्गम के पास और अपनी युवावस्था में नदी का प्रमुख कार्य अपनी घाटी को गहरा करना होता है। इस भाग में जल वेग अधिक होने से चट्टानों के टुकड़े अपनी तली को खुरच खुरच कर गहरा, अभी बात की थी तली को खुरच खुरच कर क्या कर देंगे, वो गहरा करते रहते हैं। इसके कारण गहरी कंदराएं, महाखड्ड और कैनियन का निर्माण हो जाता है। एक अपने मध्य प्रदेश में जबलपुर में है इस टाइप की। देखिए जबलपुर के पास भेड़ाघाट यहाँ से नर्मदा नदी जी है, वहाँ से है ये। महाखंड दर्शनीय है उत्तरी अमेरिका के कोलोराडो, ये भी आप याद रखेंगे, हम उत्तरी अमेरिका के कहाँ, कोलोराडो नदी में ग्रैंड कैनियन विश्वविख्यात है। देखिए दो प्रकार के अपन स्थल आकृति देखिए नदी के द्वारा बहाव के कारण। पहला क्या है, उदाहरण महाखड्डे का या उदाहरण याद रखना, जबलपुर मध्य प्रदेश के कहाँ, भेड़ाघाट में है ऐसा, ठीक है। दूसरा है उत्तरी अमेरिका के कैनोरेडा नदी के ग्रैंड कैनियन, इसमें दो टाइप के पढ़े थे अपन ने, देखिए कंदराएं या फिर महाखड्ड और कैनियन। तो कैनियन कहाँ है, उत्तरी अमेरिका में, और महाखड्ड अपन ने कहाँ देखा, मध्य प्रदेश के जबलपुर में, ठीक है। ये भारत का हो गया अपना। अब आगे देखिए वी आकार की घाटी। नदी के अपरदन कार्य का लक्ष्य अपने आधार तल तक पहुंचना होता है। उस ये इंपोर्टेंट है न, न, अपना भी आकार की घाटी। देखिए नदी के अपरदन कार्य का लक्ष्य अपने आधार तल तक पहुंचना होता है। उस झील या समुद्र के तल को जिसमें वह गिरती है, नदी अपरदन का कार्य आधार तल कहते हैं। देखो अब इस, किसका मतलब क्या है। देखिए नदी अपरदन कार्य का लक्ष्य अपने आधार तल तक पहुंचना होता है। नदी का अपरदन का कार्य क्या है, यहाँ से नदी बह रही थी और कहाँ मिलना है इसके लिए, मान ली कोई भी सागर में या समुद्र में झील में जाकर उसे मिलना है। समुद्र तल को जिसमें वह गिरती है, यहाँ वो आके क्या समुद्र में गिरना है, गिरती है। नदी अपरदन का आधार तल कहलाती है, उसे क्या बोलते हैं हम, आधार तल कहते हैं। नदी अपनी घाटी को गहरा और किनारों को क्या करती है, चौड़ा करती है। अभी अपन ने बात की थी कैसी अपनी जो घाट घाटी है उसे गहरा और किनारों को कैसा करती है, चौड़ा करती चलती है पानी के बहाव के कारण, जिससे वे कैसे हो जाते हैं, भी आकार की घाटी का विकास होता है। देखिए अपन इससे समझ सकते हैं इसे कि नदी जा रही थी अपने यहाँ से और यहाँ गिरना है इस नदी के लिए कोई भी, उससे क्या होगा, यहाँ धीरे धीरे जमाव करना, अपनी साइडों को क्या कर लेगी वो, गहरा कर लेगी किनारों पर, और एक कैसा आकार बना लेगी, भी जैसा आकार बना लेगी, इसे हम भी आकार की घाटी बोलते हैं। चलिए और आगे इसमें और देखते हैं अभी। देखिए अब जलप्रपात तो आपने देखे होंगे, झरने, ठीक है, झरने को देखते हैं, झरने कैसे बनते हैं। जब नदी का जल किसी चट्टानी, कगार या ऊपर से सीधा नीचे गिरता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, जलप्रपात बोलते हैं, या हम झरना कह सकते हैं। देखिए यदि ये न, ये नदी है यहाँ से गिर रही है चट्टान से या ऊंचाई से, ऊंचाई से किसी नीचे तल पर गिरती है तो क्या लगेगा, वहाँ से जो पानी गिरेगा नीचे वो जलप्रपात, हम उसे क्या बोलते हैं, जलप्रपात बोलते हैं। यदि नदी के मार्ग में कोई कठोर चट्टान लंबवत खड़ी होती है तो स्थायी जलप्रपात का जन्म होता है। लंबवत खड़ी होगी तो वहाँ से जब जल गिरेगा तो वो कैसा होगा, आस धीरे धीरे से आएगा और एक झरने के रूप में गिरेगा, उसे क्या बोलेंगे हम, स्थायी जलप्रपात का जन्म होता है। ऊपर से गिरने वाला, अब देखिए जी छोटी भी चट्टान से आ रही है, स्थायी का मतलब ये है कि कठोर होगी अच्छी चट्टान, तो जलप्रपात कैसा रहेगा, स्थायी दिखेगा। यदि कोई थोड़ी मिट्टी के बहाव के कारण नदी ऊपर से थोड़ी नीचे गिर रही है, धीरे धीरे कट जाएगी, चट्टान काफ़ी धीरे बाद में कटेगी। इसका मतलब ये है स्थायी जलप्रपात का जन्म होता है। ऊपर से गिरने वाला जल अपनी अपरदन शक्ति से नीचे की कोमल चट्टानों को तेजी से काटता है। सी बात है, यहाँ से यदि नीचे से कोई चट्टान दबाव के कारण, पानी दाब के कारण या प्रेशर के कारण नीचे गिरेगा तो नीचे की जो चट्टान है उन्हें क्या करेगा, वो काटेगा। इससे जलधारा के नीचे गहरा गड्ढा बन जाता है। अब आगे देखिए, नदी मार्ग के तीन भाग होते हैं। अब देखिए नदी मार्ग के यहाँ आपका क्वेश्चन है, याद रखना है, इसमें नदी मार्ग के कितने हैं भाग होते हैं, तीन होते हैं। पहला है ऊपरी भाग, दूसरा है मध्य भाग और तीसरा क्या होता है, निम्न भाग या फिर निचला भाग। अवस्थाएँ कितनी होती हैं नदी की, तीन होती हैं, ये भी याद है रखना, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था और एक है वृद्धावस्था। ठीक है, उफान पर होती हैं जब उसे नदियों के लिए युवावस्था कहते हैं। ठीक है, और सूख जाती है उसे वृद्धावस्था बोलते हैं। जब सामान्यता बहता रहता है पानी ऐसे मौसमों में तो उसे हम प्रौढ़ावस्था में नदी का नाम देते हैं। उफान पे होता है, याद रखना, युवावस्था में हम कहते हैं उसे। नदी के तीन कार्य क्षेत्र हैं, ऊपरी भाग में अपरदन एवं परिवहन। ऊपरी भाग में क्या होता है, नदी के कार्य भी आप याद रखेंगे, ये आपका क्वेश्चन है। देखिए नदी के अपन ने भाग कितने पढ़े, तीन पढ़े, एक ऊपरी भाग, मध्य भाग और एक निचला भाग। ऊपरी भाग में क्या होता है, अपरदन एवं परिवहन, परिवहन होता है ऊपरी भाग का। दूसरा है मध्य भाग में क्या होता है, परिवहन, अपरदन और निक्षेपण, और निम्न भाग में क्या होता है, निक्षेपण होता है। अब परिवहन के कार्य देखते हैं। नदी चट्टानी पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान, परिवहन का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी भी चीज़ का जाना। अभी नदी के माध्यम से हो रहा है तो नदी किसको लेके जाएगी, जो भी उसके साथ बहा के जा रहा है, चट्टानी पिंड है, तो जो भी उसने मिट्टी वगैरह काटी है, उन पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहा कर ले जाती है। इस क्रिया को नदी का भार या वहन कहा जाता है। नदी का परिवहन क्षमता उसके वेग किसके ऊपर निर्भर करता है, परिवहन क्षमता उसके वेग, जल की मात्रा, भार, वहन की शक्ति, प्रस्तर खंडों, कंकड़ों पर निर्भर होती है। नदी का वेग बढ़ने पर परिवहन क्षमता तेजी से बढ़ जाती है। यदि नदी स्पीड से बह रही होगी तो क्या होगा, परिवहन की जो कार्य है वो स्पीड से होगा। उसके जो कण है या फिर जो भी उसने चीज़ को बहा के ले जा रही है वो स्पीड से जाके एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में पहुंच जाएगा। नदी की परिवहन क्षमता उसके वेग, जल की मात्रा तथा उसमें बहने वाले टुकड़े कणों के आकार पर निर्भर करती है। देखिए यदि छोटे से कोई टुकड़ा है उसने बहा के ले जाना है तो आसानी से जल्दी परिवहन हो जाएगा। अब उसने कोई बड़ा चट्टान कट गई तो वो क्या है, बहुत धीरे धीरे से एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में पहुंच पाएगा। ठीक है, इसलिए लिखा टुकड़ों के टुकड़ों या फिर कणों के ऊपर भी निर्भर करता है।
यदि नदी के जल का वेग दोगुना हो जाए, ठीक है, यदि नदी का जो वेग, नदी के जल का वेग जो पहले चल रहा था उससे क्या हो जाए, दोगुना हो जाए, तो परिवहन क्षमता हमें कितनी, उसकी स्पीड जो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र को पानी या जो इस चाह चीज़ लेके जा रही थी वो कितनी गुना बढ़ जाता है, तो चौंसठ गुना बढ़ जाता है। देखिए, यदि जल की मात्रा दोगुनी हो जाए तो परिवहन क्षमता दोगुनी ही बढ़ेगी। अब है नदी बड़े और नुकीले खुरदरे पदार्थों की तुलना में महीन कणों को अधिक दूरी तक और अधिक मात्रा में ढो सकती है। अब देखिए निक्षेपण कार्य क्या है। जब नदी पर्वतीय भाग में, पर्वतीय भाग से निकलकर, यदि कोई पर्वत से निकल रही थी पर्वत से, और वो कहाँ मैदानों में प्रवेश करती है, देखो पर्वतीय भाग से निकलकर मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो मंद ढाल होने से उसका प्रवाह मंद गति से पड़ जाता है। पहाड़ों से वो कहाँ जा रही है, मैदानों में जा रही है। अब आपको कैसे मंदी हो गई, देखिए मंदी ऐसे हो गई, यहाँ वो कैसे सकरी गली में, सकरे क्षेत्रों में बह रही थी, ठीक है। अब उसको क्या मिल गया, मैदान मिल गया, मैदान हो गया तो क्या से फैल गई, इस टाइप से यहाँ से यहाँ तक उसका चौड़ीकरण हो गया। इससे क्या हो गया, उसका जो प्रवाह था, गति थी, वो कैसी पड़ गई, मंद पड़ गई, जिसके कारण उसकी भार वहन शक्ति में भी कमी आ जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप भार का कुछ अंश निचले भागों में जमा होने लगता है। इस क्रिया को निक्षेपण कहते हैं। निक्षेपण क्रिया सामान्यतः मैदानी या निम्न क्षेत्रों में होती है, निम्न क्षेत्रों में होती है। इन जब नदी किसी झील या समुद्र में मिलती है तो उस मोहने पर सारा भार अवसाद जमा कर देती है। देखिए कैसे होगा, नदी यहाँ से पर्वत में मैदानों में छा रही थी, छोटी सकरी गल, सकरी जगह में बह रही थी तो स्पीड से पानी बह रहा था उस नदी का। अब वो मैदानों में फैल गया, मैदान में उसका क्या होगा, यहाँ तक यहाँ तक आ गया उसका वेग। अब वो क्या हो गया, उसका वेग क्या पड़ गया, कम पड़ गया, ठीक है, स्पीड क्या हो गई, कम हो गई। अब ये जैसे इसके साथ स्पीड कम हुई तो जिसके साथ जो बहाकर ले जा रही थी कंकड़ पत्थर और तमाम जो चीज़ इसके साथ बहाकर जा रहा था, वो कहाँ जैसे ही जो क्या सागर में मिलेगी या समुद्र में मिलना है तो उसके जो मुहाने पर ही छोड़ देगी, यानी कि जो इसके जो कंकड़ पत्थर है वो कहाँ जमाना शुरू कर देगी, इसके ये यहाँ किनारों पर छोड़ना शुरू कर देगी। मुहाने पर सारा भार या अवसाद को जमा कर देगी और इसी को हम क्या बोलेंगे, निक्षेपण बोलेंगे।
देखिए, नदी अपना निक्षेपण कार्य मध्यवर्ती मैदानी भाग और निचले भाग में संपन्न करने वाली जलोदपंख, जब अपन पढ़ेंगे जलोदपंख और गोखुर झील और डेल्टा की रचना करती है।